Assalam O Alikum एवरीवन। आज बात करेंगे दांतों के फिलिंग के मुतालिक। कौन सी फिलिंग दांत के लिए सबसे ज़्यादा बेहतर है? अक्सर मैं क्लिनिक्स के ऊपर या ओपीडी जो होती है डिफरेंट हॉस्पिटल की, वहाँ पेशेंट आते हैं और पेशेंट का सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है कि दांत में जो है हमारे खोड़ पड़ा हुआ है, खड्डा पड़ गया है, गड्ढा पड़ गया है, तो उसमें भराई करवानी है। तो अक्सर हम लोगों से पूछते भी हैं कि कौन सी फिलिंग बेहतर है। तो आज मैं आप लोगों से इन्हीं टॉपिक पे बात करूंगा कि आप लोगों के दांतों के लिए कौन सी फिलिंग बेहतर है। याद रखिएगा कि दांतों में जो फिलिंग होती है जिसको हम रिस्टोर टीथ करते हैं, उसमें जो सबसे ज़्यादा वजूहात जो होती हैं, जिन दांतों में कीड़ा लगा हो उसको रिस्टोर किया जाता है, जिसको हम डेंटल कैरीज बोलते हैं। आ, दूसरी वजह दांतों की भराई की जो एज अ dentist हम लोग देखते हैं कि पेशेंट को जो होता है वो कीड़ा लगने के अलावा भी दांत की साख जो होती है मुतासर होती है, जिसमें टूथ वेयर होता है, ब्रक्सिज्म के केसेस जिसमें दांत भींचना, उससे क्या होता है दांत की साइज़ जो हो जाता है थोड़ा सा घिसा हुआ होता है, कम हो जाता है। तीसरी जो सबसे बड़ी वजह होती है जो खासकर बच्चों में नज़र आती है वो है डेंटल ट्रॉमा। उनके आगे के दांत जो होते हैं टूटे हुए होते हैं। अब जो बात होती है कि डिसीजन लेना, वो एक प्रोफेशनल प्रोफेशनल dentist का काम होता है कि वो आपके दांत में कौन सी फिलिंग आपको एडवाइस करता है। अगर ट्रॉमा है, ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो वो फिर उसकी ट्रीटमेंट बताते हैं। अगर आपके दांत में ज़्यादा बड़ी कैविटी है तो वो उसका आप लोगों को आइडिया देते हैं। ये डिपेंड करता है क्लिनिकल डिसीजन के ऊपर। अब आप लोगों को मैं थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ कि क्लिनिकल डिसीजन किस तरह के हम लोग आप लोगों के लिए लेते हैं। ये आप लोगों को एक्सरे दिख रहा है। बाज़ वक़्त क्या होता है, ये नॉर्मल दांत है, जैसे ये कीड़ा लगा हुआ दांत है। अब आप लोगों को मैं इसमें थोड़ा सा डिफरेंस बता देता हूँ। इसमें आपको सफ़ेद लाइन देखें, एक जैसी दिख, पूरा जो है सफ़ेद जो है एक जैसा दिख रहा है। ये वाला, ये समझ लें कि ये दांत के ऊपर का हिस्सा है और ये दांत की सॉफ्ट टिश्यू है जिसको हम पल्प बोलते हैं। ये काफ़ी दूर है और यहाँ पे देखें काला दायरा पूरा बना हुआ है।
ठीक। तो इस कंडीशन में हम लोग आरसीटी करते हैं नॉर्मली। और अगर दांतों के अंदर जो कीड़ा होता है वो थोड़ा कम हो तो हम उस कंडीशन में, फ़र्ज़ करें यहाँ तक ये काला दायरा होता, तो इस कंडीशन में हम फिर पेशेंट की फिलिंग करते हैं, जिसको फिलिंग बोलते हैं, जिसको हम आप लोग दांतों की भराई बोलते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि एक तो हर कोई ये चाह रहा होता है कि डॉक्टर साहब मुझे पक्की फिलिंग चाहिए या आप कच्ची फिलिंग तो नहीं कर रहे। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा ये गाइड कर दूं कि दांतों के अंदर दो किस्म के मटेरियल्स यूज़ होते हैं, जैसे आप लोग कहते हैं काली फिलिंग और सफ़ेद फिलिंग। काली फिलिंग जो होती है वो असल में होती है अमलगम की होती है और मेटालिक होती है, और जो सफ़ेद फिलिंग होती है वो असल में कंपोजिट की होती है और रेजिन की होती है, उसके अंदर रेजिन पड़ा होता है। और एक होता है जीआईसी। तो ये आपके दांतों के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपकी कैविटी कितनी एक्सटेंड है, और ख़ास तौर पे ये एज के फैक्टर को भी हम लोग उसमें नोट कर रहे होते हैं। उमूमन जो आजकल जो dentist हैं वो ज़्यादातर कंपोजिट और जीआईसी फिलिंग को रिकमेंड करते हैं। जीआईसी फिलिंग का नाम जो होता है ग्लास आयनोमर सीमेंट, उसके अंदर जो होता है फ्लोराइड की कंसंट्रेशन जो होती है थोड़ी सी ज़्यादा होती है, और वो फिलिंग जो होती है ज़्यादातर बच्चों में की जा रही होती है। जहाँ तक बड़े बड़ों की बात है उसमें हम अब जो है ज़्यादातर dentist काली फिलिंग नहीं करते, जिसको अमलगम फिलिंग कहते हैं। अब जो है हम उसमें कंपोजिट फिलिंग करते हैं, क्योंकि कंपोजिट फिलिंग की जो क्वालिटी है डिफरेंट कंपनियां बड़ा अच्छा बना के दे रही हैं। तो अब मैं आप लोगों को पहले जो है फिलिंग का डिफरेंस दिखा देता हूँ कि किस तरह की फिलिंग दांतों में दिखती है, और आखिर में आप लोगों को आपके क्वेश्चंस जो अक्सर हम लोगों से किए जाते हैं उनके ऊपर मैं आप लोगों को थोड़ा सा गाइड कर दूंगा। ये है अमलगम की फिलिंग, ये मेटालिक फिलिंग है। अब आप खुद देखें कि ये किस तरह की फिलिंग है, काली फिलिंग हुई हुई है। ये पहले के लोग करवाते थे और करते थे। और अब जो है इसकी अगर मैं आपको अमलगम फिलिंग का थोड़ा बहुत नुकसान बताऊं कि क्या होता है, एक तो याद रखिएगा कि अमलगम की फिलिंग, फ़र्ज़ करिए आपके दांतों में कीड़ा लगा हुआ है, ये वाले दांत में कीड़ा लगा हुआ है, तो इसको जो है dentist जो है दांत को ज़्यादा काट देते हैं, फिर उसके अंदर जो है इसकी भराई करते हैं अमलगम से, और फिर ये बाद में आप देखें दांत इसमें फिलिंग हुई, फिर इसको थोड़ा सा पॉलिश करके इस तरह का दांत दिखता है। पहले के ज़माने में ये दांत की फिलिंग के लिए काफ़ी यूज़ होता था अमलगम फिलिंग, लेकिन अब जो है FDA ने रिकमेंडेशन दी है ख़ास तौर पे मरकरी हैज़र्ड के बारे में, Mercury-Containing Dental Amalgam, जो मरकरी इसके अंदर शामिल होती है उसके अपने ड्रॉबैक्स हैं, उसके अपने नुकसानात हैं। ये रेफरेंस मैंने यहाँ दिया हुआ है, आप लोग अगर जो पढ़ना चाहें मैं लिंक में भी दे दूंगा, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप लोग रीड कर लीजिएगा। और हो सकेगा तो मैं आप लोगों को मरकरी हैज़र्ड पे इसके बाद वीडियो में आप लोगों को गाइड कर दूंगा। बाकी ये देख लें, ये है कंपोजिट की फिलिंग। इसके अंदर जो सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि जहाँ फिलिंग करनी होती है बस उतने हिस्से को काटना पड़ता है और मटेरियल को डाल देना पड़ता है, यानी कि कंपोजिट को या रेजिन को, और इस तरह की वो फिलिंग तो कलर फिलिंग होती है, नज़र आने लगती है। अब आखिर में बात करते हैं आपके सवालात जो आप लोगों के क्यूरीज होती हैं। ज़्यादातर आपकी क्यूरीज होती है कि कौन सी फिलिंग में दांत की कटिंग ज़्यादा होगी। तो मैंने आप लोगों को पहले बताया आपकी जो कटिंग होगी दांतों में सबसे ज़्यादा वो अमलगम में होगी। आप देखें, एक तो देखने से ये फिलिंग बहुत ज़्यादा अजीब सी लग रही है, काला काला दांत लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि दांत का जो कीड़ा है वो अभी तक मौजूद है, यानी कि कैविटी अभी तक है। ये पहले के दौर में होती थी। दूसरा आपका सवाल होता है कि दांतों की फिलिंग के बाद दांत में दर्द होगा या नहीं होगा। तो जो कट दर्द होता है दांत में, ख़ास तौर पर अमलगम की फिलिंग में एक हमेशा प्रोबेबिलिटी रहती है, यानी कि ये समझ लें कि एक चांस ये रहता है कि अगर दांत की कटिंग ज़्यादा होती है, पल्प के नज़दीक होगा तो उसमें चांसेस होते हैं दर्द दांत में होने के। दूसरी वजह जो आपका सवाल होता है कि ड्यूरेबल कौन सी फिलिंग है, ड्यूरेबिलिटी। जिस तरह आप लोग ने एडवर्टाइजमेंट में सुना होगा ड्यूराफोम कौन सा ड्यूरेबल है, इसी तरह आप लोगों की क्वेश्चन होता है कि कौन सी फिलिंग ज़्यादा देर तक चलेगी, क्योंकि पहले के दौर में यही होता था कि अमलगम ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होती थी, काली फिलिंग जो होती थी, मेटल की फिलिंग ज़्यादा लंबी अरसे तक चलती थी। तो अब मैंने आप लोगों को बताया कंपोजिट जो कंपनीज बना रही हैं, बड़े अच्छे कंपोजिट बना रही हैं, उसके अंदर जो है उनकी भी जो ड्यूरेबिलिटी है काफ़ी अच्छी हो गई है। इसके अलावा बात करें रिपेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से ना, कि फ़र्ज़ करें अगर आप लोगों की फिलिंग टूट गई।
तो कौन सी फिलिंग का रिपेयर अच्छा हो जाएगा? तो याद रखिएगा कि अमलगम की फिलिंग अगर टूटती है, जैसे ही टूटी हुई है यहाँ पर, तो इस पर फिर पूरी फिलिंग निकाल के इसको रिपेयर करना पड़ेगा, जबकि टूथ कलर वाली फिलिंग कंपोजिट फिलिंग में ऐसा नहीं है। और आखिर में ये जो क्वेश्चन होता है जिसको dentist देख रहा होता है बाज़ वक़्त लीकेज के पॉइंट ऑफ व्यू से कि लीकेज किस में ज़्यादा है, तो याद रखिएगा ना ही ज़्यादा लीकेज जो होती है वो अमलगम में है ना ही कंपोजिट में है। मैं इसलिए लीकेज बोल रहा हूँ क्योंकि वो थोड़ी बहुत गफलत होती है dentist की। अगर वो अच्छी कैविटी अमलगम की प्रिपेयर करे और अच्छी कैविटी जो है कंपोजिट की बनाए और अच्छी तरीके से अमलगम को डाले और अच्छी तरीके से कंपोजिट को डाले, तो ये लीकेज जो होती है बहुत हद तक कम हो जाती है। और ये इस लीकेज को, ये लीकेज समझ लें कि कोई महीने देर, दो महीने तीन महीने में नहीं होगी, इसको टाइम लगता है। अब इस लीकेज से होता क्या है, दांतों के अंदर सेकेंडरी कैरीज बन जाती है, जिसको हम कहते हैं दांतों के अंदर कीड़ा दोबारा से लग जाता है। तो मैंने आप लोगों को बताया कि मेरी नज़र में अगर आप लोग पूछेंगे कौन सी फिलिंग सबसे अच्छी है, तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगा कि जो दांतों की कलर की फिलिंग है कंपोजिट, आजकल दुनिया भर में वही करवाई जा रही है। तो आप लोग कोशिश करें कि वही वाली फिलिंग कराएं जो कि दांतों के कलर की हो। आखिर में कंसर्न होता है कि डॉक्टर साहब ये कितने की फिलिंग है, तो याद रखिए मैं हर पेशेंट को अपने ही बोलता हूँ कि अगर आप लोग और चीज़ों पे इतना पैसा लगा लेते हैं, इतना पैसा खर्च कर देते हैं, तो वो ये तो दांत आपके अपने हैं, सोचना आप लोगों ने है, सवालों के जवाब मैंने आपको दे दिए। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो काइंडली लाइक कर दीजिएगा, कमेंट्स करके अपनी ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ने को किस तरह का एक्सपीरियंस हुआ काली फिलिंग और वाइट फिलिंग का। अपना ख्याल रखिएगा, दांतों के ऊपर तवज्जो दीजिए और मेरी नेक्स्ट वीडियो आने तक जो है चैनल को लाइक कीजिए और बेल आइकन का ज़रूर बटन दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन आता रहे। अल्लाह हाफिज़।